नमस्कार दोस्तों बी आर हेल्थ सोल्यूशन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बता रही हूँ जो आपके बालों को काला करेगा, आपके चेहरे पर चमक लेकर आएगा और आपका शरीर इससे फौलादी बन जाएगा। आपको जल्दी से बुढ़ापा नहीं आएगा, क्योंकि अगर आप लंबे समय तक स्वस्थ रहेंगे, आप हेल्दी रहेंगे, बीमारियों से बचे रहेंगे। और ये पौधा है सदाबहार का पौधा। सदाबहार के फूल हमें अक्सर दिख जाते हैं गार्डन में, पार्क में और मंदिर में पूजा के लिए भी इन फूलों का यूज किया जाता है। लेकिन बहुत ही कम लोग जानते हैं कि इनकी ब्यूटी और health benefits बहुत सारे हैं। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ सदाबहार के फूलों के और इसके पत्तियों के कुछ फायदे। अगर इसके कलर की बात की जाए, या तो ये व्हाइट कलर के होते हैं या फिर ये गुलाबी फालसा कलर के होते हैं। इन्हें नयनतारा के नाम से भी कई लोग जानते हैं। सदाबहार इन फूलों को इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये 12 महीने फूल खिलते हैं। और अगर इसके फायदों की बात करूं तो बहुत ही इफेक्टिव है ये सदाबहार का फूल आपकी diabetes यानी कि मधुमेह की बीमारी को ठीक करने में। इसे मधुमेह के लिए संजीवनी बूटी के नाम से जाना जाता है। और मधुमेह के लिए आप सदाबहार की तीन से चार पत्तियों को मुंह में चबाकर उनके रस को चूस लो और उसके ऊपर से फिर थोड़ा सा पानी पी लो। अगर आप आठ से दस दिन तक ऐसा करते हैं तो आपकी diabetes कंट्रोल में आ जाएगी। अगर आप इन्हें चबाकर नहीं खा सकते तो आप एक कप गर्म पानी में तीन सदाबहार के गुलाबी फूल पाँच मिनट तक पानी में भिगोकर रख दीजिए। उसके बाद फूलों को निकाल दीजिए और ये पानी आप सुबह खाली पेट पी लीजिए। ऐसा कुछ दिन तक करिए, आपको बहुत ही फर्क पड़ेगा। और जब आप ये उपाय करें तो 10 दिन बाद आप अपनी शुगर की जांच जरूर करवाएं। अगर आपकी शुगर नॉर्मल हो गई है, पहले से कम हो गई है, तो एक हफ्ते का गैप रखकर फिर से एक हफ्ते तक इसको करें। शुगर के लिए, diabetes के लिए तो ये जाना माना नुस्खा है और जिनको भी ये प्रॉब्लम है वो सदाबहार के फूलों का जरूर सेवन करें। और दूसरा जो नुस्खा है वो ये है कि ये सदाबहार का पौधा दांत, खुजली इन सभी में बहुत ही अच्छे से काम करता है। अगर आपको खुजली की समस्या है, इरिटेशन रहती है, तो इसके लिए आप सदाबहार के पत्तों को तोड़ो और पत्ते तोड़ने पर जो दूध निकलेगा उस दूध को आप अपनी खाज खुजली वाली जगह पर लगाना है और दिन में एक से दो बार उस दूध का लेप कीजिए। इससे आपको बहुत ही फर्क पड़ेगा। आपकी खुजली की समस्या, इचिंग की समस्या बहुत ही जल्दी दूर हो जाएगी। इसके अलावा आपको कहीं घाव हो गया है तो पत्तियों को तोड़ने पर जो दूध निकलता है उसे आप अपने घाव पर लगाइए, यानी कि आपके इन्फेक्शन का घाव भी बहुत जल्दी भर जाएगा और बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा। इसके अलावा जिनको बवासीर की प्रॉब्लम रहती है, उनको मस्से हो जाते हैं, उठने बैठने में भी दिक्कत होती है, तो उसके लिए आप क्या करो, सदाबहार की कुछ पत्तियों और कुछ फूलों को कुचलकर आप उसका पेस्ट बना लें और उस पेस्ट को आप मस्सों वाली जगह पर लगाएं। इससे आपको बहुत ही आराम मिलेगा। रात को सोने से पहले ये पेस्ट लगा लीजिए, आपके मस्से सूख जाएंगे, झड़ जाएंगे। इसके अलावा जिनको पिंपल्स की प्रॉब्लम होती है, पिंपल्स से आजकल हर कोई परेशान है और गर्मियों में ये समस्या और बढ़ जाती है, तो अगर पिंपल्स बार-बार हो रहे हैं तो ये बहुत ही सस्ता, टिकाऊ और बहुत ही बेहतर तरीका है पिंपल्स को हटाने के लिए। तो इसके लिए आप सदाबहार की पत्तियों को और इसके फूलों को अच्छे से धोकर उनका पेस्ट बना लीजिए और उस लेप को आप कम से कम मुहासों पर दो से तीन बार लगाएं। आपके मुहासे जल्दी सूखने लगेंगे, क्योंकि बहुत सारी एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं, बहुत सारी एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं इन फूलों में, तो ये आपके एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम को बहुत ही जल्दी ठीक कर देते हैं। इसके अलावा अगर आपको किसी मच्छर ने काट लिया है, ततैये ने काट लिया है, मधुमक्खी ने काट लिया है और वहाँ पर आपको बहुत ज्यादा पेन हो रहा है, एलर्जी हो रही है, तो आप वहाँ पर भी इन फ्लावर्स को कुचलकर उसका पेस्ट लगा सकते हो। आपको बहुत ही आराम मिलेगा और आपकी वो जगह सूजेगी नहीं। और इसके साथ साथ अगर आप सुबह खाली पेट दो से तीन फूल सदाबहार के खाते हैं तो इससे आपके बालों का कालापन लंबे समय तक बरकरार रहता है। सदाबहार के फूलों में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो आपके बालों को ब्लैक पिगमेंट देते हैं। इसके अलावा इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर देते हैं। रोजाना दो फूल अगर आप खाली पेट चबाकर खा लेते हैं तो आपकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी कि आपको जल्दी से कोई भी रोग नहीं होगा। नॉर्मली लोगों को सर्दी से गर्मी, गर्मी से सर्दी आने पर बुखार हो जाता है, सर्दी जुकाम हो जाता है, तो ऐसे में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ ही साथ अगर आप सदाबहार के तीन से चार पत्ते और दो फूलों को पेस्ट बनाकर खाएंगे तो इससे आपकी स्किन लंबे समय तक जवान रहेगी। सबसे इम्पोर्टेंट बात कि मोटापा घटाने में भी सदाबहार के फूल बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं। अगर आप इसके पत्तों की और इसके फूलों की चाय बनाकर पीते हो, काढ़ा बनाकर पीते हो सुबह खाली पेट, तो आपके शरीर का मेटाबॉलिज्म रेट बढ़ता है और आपको मोटापे से निजात मिलती है। इसके अलावा जिनको कैंसर है, कैंसर थर्ड स्टेज पर पहुंच गया है, अगर आपको ब्लड कैंसर है तो उसमें भी सदाबहार के फूल बहुत ही इफेक्टिव हैं। मतलब ऐसे रिसर्चेस में पाया गया है कि कुछ लोगों ने ये सदाबहार का ट्रीटमेंट करके कैंसर को भी मात दे दी। रोजाना तीन से चार फूल उन्होंने चबा करके खाए और उनको कैंसर से मुक्ति मिल गई। उनके शरीर में कैंसर सेल्स बढ़ने बंद हो गए और जो सेल ऑलरेडी थे वो बहुत ही जल्दी खत्म हो गए। तो सदाबहार को कैंसर के लिए बेस्ट रेमेडी माना जाता है। तो इसे गुणों का खजाना कहा जाता है, संजीवनी बूटी कहा जाता है और ये स्किन प्रॉब्लम में भी रामबाण इलाज है। तो इनको आप यूज कीजिए और अपनी हेल्थ को मेंटेन कीजिए।
इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।